नेक्स्ट है हमारी exercise 15 सी। तो यहाँ पे हम rectangle और स्क्वायर के area and perimeter से रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो देखिए जो perimeter है ना उसको हम पहली दो एक्सरसाइज में डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम यहाँ पे बात करेंगे कि जो rectangle और स्क्वायर है उसका एरिया कैसे निकाला जाता है। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ rectangle को। तो rectangle का जो एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए मान लीजिए हमको एरिया दे रखा है और लेंथ दे रखी है, तो ब्रेथ किस तरह से निकालेंगे? तो ब्रेथ निकालने का जो फॉर्मूला होगा वो होगा एरिया डिवाइड बाई लेंथ, ठीक है। और अगर लेंथ पूछे यहाँ पे तो हम क्या करेंगे, तो लेंथ निकालने के लिए करेंगे एरिया को डिवाइड किससे, ब्रेथ से, ठीक है। आगे बात करते हैं हम इसमें स्क्वायर की। तो स्क्वायर का जो एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है साइड मल्टीप्लाई साइड। तो इसमें हम साइड को खुद से ही मल्टीप्लाई कर देते हैं तो स्क्वायर का जो एरिया है वो आ जाता है। अगर यहाँ पे हमको एरिया दे रखा हो और साइड पूछे तो साइड निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, तो ये होगा side it is equal to square root of area. तो इसको ना मैं एक एग्जाम्पल की हेल्प से लेता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए जो एरिया हमको दिया हुआ है वो दिया हुआ है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो साइड कैसे निकालेंगे, तो इसकी जो साइड है वो हो जाएगी स्क्वायर रूट ऑफ एरिया, और एरिया है यहाँ पे 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो साइड कितनी आ जाएगी, तो देखिए जो 100 का स्क्वायर रूट होगा ना वो होगा 10। इसको आप कुछ इस तरह से ले सकते हो कि जो 100 है वो किस नंबर का स्क्वायर होता है, तो ये होता है 10 का। तो हमारी इसकी साइड आ जाएगी स्क्वायर की 10 सेंटीमीटर। इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हो यहाँ पे स्क्वायर रूट को, जैसे मैंने यहाँ पे 100 लिया था तो 100 के आप प्राइम फैक्टर्स ले लें, ठीक है। यहाँ पे तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इसके टू फाइव ज़ा टेन, ये जीरो, ये टू से करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव पे जाएगा, फाइव से ये फाइव पे जाएगा और ये फाइव से ये वन पे जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पेयर देखते हैं इसमें, तो ये टू का पेयर बन गया, ये फाइव का, तो यहाँ पे टू आया और यहाँ पे फाइव आया, तो इन दोनों को कर देंगे मल्टीप्लाई टू और फाइव को, तो टू फाइव ज़ा टेन। इस तरह से भी हम इनके स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं। अभी देखिए इसका क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं हम exercise 15 सी का। तो यहाँ पे हमको एक टेबल दी गई है जिसमें हमको जो ये क्वेश्चन मार्क है इनको फिल करना है। तो मैंने यहाँ पे ना इनको ऐसा राइट कर लिया है ए बी सी डी इस तरह से। पहले यहाँ पे कोई नाम नहीं था, ठीक है, तो मैंने इनके नाम दे दिए यहाँ पे कि जो ये पहला सेक्शन है ये ए है, दूसरा बी, तीसरा सी, और इस तरह से आगे बढ़ते हुए जाते हैं। तो इनको मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है। तो पहला क्वेश्चन हम rectangle के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो लेंथ है इसकी वो है थ्री और ब्रेथ है फाइव सेंटीमीटर। तो एरिया कैसे निकालेंगे इसका, तो यहाँ पे एरिया आ जाएगा। पहले perimeter दिया हुआ है तो आप या तो perimeter निकाल लीजिए या फिर एरिया निकाल लीजिए, ठीक है। तो मैं perimeter निकाल लेता हूँ यहाँ पे। तो perimeter निकालने का जो फॉर्मूला होता है rectangle का वो होता है two multiply length plus breadth. तो लेंथ है इसकी तीन और ब्रेथ है फाइव, तो ये आ जाएगा यहाँ पे टू मल्टीप्लाई एट, तो आ गया ये सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो एरिया और निकाल लेते हैं। तो एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो लेंथ तीन और ब्रेथ है फाइव, तो ये आ जाएगा यहाँ पे कितना, फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर।
अभी यहाँ पे बी पार्ट में लेंथ दी हुई है फाइव और ब्रेथ है एट, तो इसका जो perimeter है वो हो जाएगा हमारे पास two multiply length plus breadth. तो लेंथ है इसकी फाइव और ब्रेथ है एट, तो ये आ जाएगा यहाँ पे टू मल्टीप्लाई थर्टीन, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर। एरिया कैसे निकालेंगे इसका, यहाँ पे लेंथ को मल्टीप्लाई कर देंगे ब्रेथ से, तो लेंथ कितनी है, ये है फाइव और ब्रेथ है एट, तो ये आ जाएगा यहाँ पे कितना, forty centimetre square. C part देखते हैं इसका। तो देखिए सी पार्ट में हमको यहाँ पे दिया हुआ है लेंथ टेन और ब्रेथ फिफ्टीन, तो इसका perimeter आ जाएगा two into length plus breadth, तो लेंथ है टेन और ब्रेथ है फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा फिफ्टी सेंटीमीटर, तो perimeter हो जाएगा फिफ्टी। एरिया निकालने का फॉर्मूला होगा लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो टेन मल्टीप्लाई फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा one hundred fifty centimetre square. D part में हमको लेंथ दिया गया है कितना, ट्वेल्व, और एरिया दिया गया है नाइन्टी सिक्स। तो क्या निकालना है इसके डी पार्ट में हमको, तो देखिए डी पार्ट में हमको निकालना है ब्रेथ और perimeter. तो पहले मैं ब्रेथ निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो ब्रेथ किस तरह से निकालेंगे, एरिया डिवाइड बाई लेंथ। तो एरिया कितना है नाइन्टी सिक्स, इसको डिवाइड कर देते हैं ट्वेल्व से, तो ये आ जाएगा हमारे पास एट सेंटीमीटर। अभी क्या निकालना है हमको यहाँ पे, perimeter निकालना है। तो perimeter निकालने का फॉर्मूला होता है two multiply length plus breadth. तो लेंथ तो बारह है और ब्रेथ है आठ, तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो आ जाएगा यहाँ पे फोर्टी सेंटीमीटर। इसका ई पार्ट देखते हैं हम। तो देखिए ई पार्ट में हमको क्या दिया गया है, जो ब्रेथ है वो है फोर्टीन सेंटीमीटर और एरिया दिया गया है टू हंड्रेड टेन। तो इसमें हमको क्या निकालना है, यहाँ पे perimeter निकालना है और लेंथ निकालनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लेंथ निकाल लेता हूँ इसकी। तो देखिए लेंथ क्या हो जाएगी यहाँ पे, तो लेंथ आएगी पेरी एरिया डिवाइड बाई ब्रेथ। तो एरिया कितना है टू हंड्रेड टेन, ठीक है, और ये ब्रेथ है फोर्टीन, तो कट कर लेते हैं इसको, ये जाएगा फोर्टीन वन जा एंड फोर्टीन फाइव जा, फिफ्टीन पे जाएगा, तो ये फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब इसका perimeter निकाल लेते हैं। तो perimeter कैसे निकालेंगे, two multiply length plus breadth. तो ये two multiply length and breadth कितनी है इसकी, ये है, अच्छा ये हमारी ब्रेथ प्लस लेंथ आ जाएगा, ठीक है ना, एक ही बात है, कैसे लिख दीजिए इसको। तो यहाँ पे जो हमारी लेंथ है वो है ब्रेथ है फोर्टीन और लेंथ है फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन। तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको, ये आ जाएगा fifty eight centimetre. F part में देखते हैं यहाँ पे, तो लेंथ है इसकी एट सेंटीमीटर और perimeter है फोर्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है, एफ में। तो हमको ब्रेथ निकालनी है और एरिया निकालना है। तो देखिए यहाँ पे ब्रेथ निकालने का फॉर्मूला होगा इसका क्या, अगर perimeter दिया है तो perimeter का हाफ, ठीक है, तो perimeter ये इसमें से लेंथ माइनस कर देंगे और लेंथ है एट, तो इसको कट करेंगे यहाँ पे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन माइनस एट, तो ये आएगा थर्टीन सेंटीमीटर। अभी हमको क्या करना है यहाँ पे, इसकी जो ये एरिया है ये फाइंड आउट करना है। तो एरिया निकालने का फॉर्मूला वही लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो लेंथ आई हमारी कितनी एट और ब्रेथ है थर्टीन, तो यह आ जाएगा थर्टीन एट जा one hundred four centimetre square. इसके जी पार्ट में देखिए यहाँ पे हमको दिया गया है लेंथ इलेवन और एरिया एटी एट, तो हमको ब्रेथ और perimeter फाइंड आउट करना है। तो मैं ब्रेथ निकाल लेता हूँ। तो ब्रेथ कैसे निकालेंगे, एरिया को डिवाइड कर देंगे हम किससे, लेंथ से, तो यह आ जाएगा एट सेंटीमीटर। अभी हमको perimeter निकालना है, तो perimeter निकालने का formula two multiply length plus breadth, तो लेंथ है इसकी इलेवन और ब्रेथ है एट, तो यह आ जाएगा टू मल्टीप्लाई नाइनटीन, तो यह आएगा थर्टी एट सेंटीमीटर। अभी इसके क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं, जिसमें हमको एक टेबल दी गई है और ये स्क्वायर के लिए है। तो यहाँ पे मैंने ऐसे लिख लिया इनको A B C D E F G H I part तक है यहाँ पे, ठीक है। तो पहले जो यहाँ पे चार पार्ट्स हैं उनमें इसकी साइड दी गई है, तो हमको perimeter और एरिया निकालना है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसके ए पार्ट को। तो साइड यहाँ पे फोर सेंटीमीटर है, तो मुझे क्या निकालना है इसका perimeter और एरिया, ठीक है। तो perimeter क्या हो जाएगा स्क्वायर का फोर मल्टीप्लाई साइड, तो फोर और मल्टीप्लाई में साइड कितनी है फोर है, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर। एरिया निकालते हैं, तो एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है स्क्वायर का साइड मल्टीप्लाई साइड, तो साइड फोर है और दोबारा साइड लेंगे तो ये भी हमारी क्या है फोर ही है, ठीक है। तो ये आ जाएगा sixteen centimetre square. B part में साइड दी गई है सिक्स, तो perimeter आ जाएगा फोर मल्टीप्लाई साइड, तो ये आ जाएगा फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। एरिया निकालेंगे तो ये आएगा साइड मल्टीप्लाई साइड, तो सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखिए आगे यहाँ पे साइड जो है वो दी गई है टेन, तो perimeter निकालेंगे फोर मल्टीप्लाई साइड, तो यहाँ पे वो टेन है, तो ये आ जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर। एरिया निकालेंगे इसका तो एरिया आ जाएगा यहाँ पे साइड मल्टीप्लाई साइड, मतलब टेन मल्टीप्लाई टेन, तो ये आएगा hundred centimetre square. D part में देखिए हमको यहाँ पे डी पार्ट में दिया गया है, यहाँ पे साइड है और एरिया perimeter ही पूछ रहा है, ठीक है। तो perimeter निकालेंगे फोर मल्टीप्लाई साइड, तो फोर मल्टीप्लाई फिफ्टीन ये हो गया सिक्सटी सेंटीमीटर। एरिया निकालेंगे तो साइड मल्टीप्लाई साइड, मतलब फिफ्टीन मल्टीप्लाई फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा two two five centimetre square. E part में देखिए यहाँ पे जो एरिया है वो दिया गया है कितना फोर्टी नाइन, ठीक है। तो हमको क्या निकालना है यहाँ पे perimeter और साइड निकालनी है। तो यहाँ पे जब एरिया दिया गया है तो मैं साइड निकाल लूँगा बड़ी आसानी से। तो साइड निकालने का जो फॉर्मूला है वो होता है स्क्वायर रूट ऑफ एरिया। तो 49 का जो स्क्वायर रूट है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सेवन सेंटीमीटर। तो अभी हम इसका perimeter निकालेंगे। तो perimeter निकालने का फॉर्मूला होगा फोर मल्टीप्लाई साइड, तो साइड हमारी सेवन आई है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। इसके एफ पार्ट में देखिए यहाँ पे एरिया दिया गया है वन ट्वेंटी वन, तो हम साइड और perimeter निकालेंगे। तो इसका साइड निकालने का जो फॉर्मूला है वो क्या होगा, स्क्वायर रूट ऑफ एरिया और स्क्वायर रूट यहाँ पे मैंने किया तो 121 का, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 11 सेंटीमीटर। तो साइड आ गई इसकी 11 सेंटीमीटर। तो perimeter कैसे निकालेंगे, 4 मल्टीप्लाई बाई साइड, तो ये आ जाएगा 44 सेंटीमीटर। जी पार्ट देखिए यहाँ पे, तो जो जी पार्ट है उसमें हमको दिया गया है एरिया 441, तो हमको यहाँ पे साइड और perimeter निकालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे साइड निकाल लेता हूँ पहले। तो साइड कैसे निकालेंगे, square root of area, area यहाँ पे 441, तो ये आ जाएगा हमारा कितना 21, जब इसका आप स्क्वायर रूट निकालोगे, ठीक है। तो 21 सेंटीमीटर इसकी साइड आ गई। तो यहाँ पे perimeter कितना हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा 4 मल्टीप्लाई साइड, और साइड आई हमारी 21, तो ये आ जाएगा 84 सेंटीमीटर। आगे यहाँ पे perimeter दिया गया है 42, तो हमको क्या करना है, इसका साइड और एरिया निकालना है। तो मैं साइड निकाल लेता हूँ। तो अगर स्क्वायर का हमें perimeter दिया है और साइड निकालनी है तो हम क्या करते हैं, उसमें perimeter को डिवाइड कर देते हैं 4 से। तो ये आ जाता है हमारे पास कितना, फोर वन जा फोर, फोर एट जा थर्टी टू, एटीन सेंटीमीटर। अभी एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कैसे निकालते हैं, साइड मल्टीप्लाई बाई साइड। तो 18 का मल्टीप्लाई करेंगे 18 में, तो ये आ जाएगा 324 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके आई पार्ट में देखिए perimeter है 80, तो साइड निकाल लेंगे। तो साइड निकालने का फॉर्मूला होगा perimeter डिवाइड बाई 4, तो इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 20 सेंटीमीटर। एरिया कैसे निकालेंगे इसका, एरिया निकालेंगे साइड मल्टीप्लाई साइड, तो 20 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 3। तो यहाँ पे हमको perimeter फाइंड आउट करना है स्क्वायर का, जिसका एरिया हमको दिया गया है 2500 मीटर स्क्वायर। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ area of square 2500 metre square. तो perimeter निकालने के लिए हमको पहले साइड निकालनी होगी, तो यहाँ पे राइट कर लेते हैं साइड ऑफ स्क्वायर। तो साइड कैसे निकालते हैं, अगर हमको स्क्वायर का जो एरिया है वो गिवन हो, तो ये निकालते हैं स्क्वायर रूट ऑफ एरिया, और ये कितना है यहाँ पे, ये है 2500। तो 2500 का जो स्क्वायर रूट है ये आ जाएगा हमारे पास, देखिए 25 का जो हमारे पास स्क्वायर रूट है वो होगा 5, और ये डबल जीरो का आ जाएगा सिंगल जीरो, तो ये आ जाएगा 50 मीटर। तो साइड आ गई हमारे पास 50 मीटर। तो इसका जो perimeter है वो क्या हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ perimeter ऑफ स्क्वायर, तो ये आएगा 4 मल्टीप्लाई साइड। तो मैं यहाँ पे राइट करता हूँ 4 मल्टीप्लाई साइड है हमारी 50, तो मल्टीप्लाई में 50, ये आ जाएगा 200 मीटर। देखिए जो स्क्वायर रूट है ना वो आप इस नंबर का यहाँ पे प्राइम फैक्टराइज करके भी निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जैसे किया हुआ है, देखो ये 2500 का, तो पहले 5 से क्या है इसको 500 पे जाएगा, फिर 5 से 100 पे, फिर 5 से ये 20 पे, फिर 5 से ये 4 पे, और फिर 2 से, और फिर यहाँ 2 पे। फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे इनके पेयर बनाएंगे। तो यहाँ पे इस पेयर का एक निकालेंगे बाहर, इस पेयर का एक निकालेंगे, इस पेयर का एक निकालेंगे, फिर इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये आ जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी। तो इसलिए मैंने यहाँ पे राइट किया 50। अदरवाइज आप ऐसे भी राइट कर सकते हो कि जो 25 है वो किस नंबर का स्क्वायर है, तो वो है 5 का, और यहाँ पे जो जीरोज होंगी उनका आ जाएगा हाफ। तो यहाँ पे दो जीरो है तो इसका आ गया एक जीरो, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा perimeter है स्क्वायर का वो आ जाएगा 200 मीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पे हमको 40 सेंटीमीटर का एक हैंडकरचीफ दिया गया है जिसका हमको एरिया फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है साइड ऑफ हैंडकरचीफ, ये कितनी है, ये है 40 सेंटीमीटर। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, तो मैं राइट करता हूँ यहाँ पे एरिया ऑफ हैंडकरचीफ। तो ये स्क्वायर फॉर्म में है तो इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे इसका एरिया निकालने के लिए साइड मल्टीप्लाई बाई साइड करेंगे। तो साइड कितनी है इसकी, 40 है, तो मल्टीप्लाई करेंगे 40 को दो बार, ठीक है। तो ये आ जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन एंड यहाँ पे ये दो जीरो। तो इस हैंडकरचीफ का जो एरिया है ये आएगा 1600 सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पे हमको एक फील्ड दिया गया है जिसकी लेंथ है 240 मीटर और ब्रेथ है 110 मीटर। तो हमको इस फील्ड का एरिया फाइंड आउट करना है हेक्टेयर्स में। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है लेंथ ऑफ फील्ड जो है 240 मीटर और इस फील्ड की जो ब्रेथ है वो है 110 मीटर। तो हमको इसका एरिया फाइंड आउट करना है। तो एरिया हम कैसे निकालेंगे इसका, ये निकालेंगे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ करके। तो लेंथ है इसकी 240 और ब्रेथ है 110। इनका जो मल्टीप्लाई है वो क्या आ जाएगा, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और फोर ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पे ये टू जीरोज। तो इसका जो एरिया है हमारे पास आएगा twenty six thousand four hundred metre square. लेकिन हमको जो ये एरिया है ये निकालना है हेक्टेयर्स में। तो हेक्टेयर में निकालने के लिए क्या करेंगे, देखिए जो हमारे पास वन हेक्टेयर होता है ना, मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ वन हेक्टेयर, इसमें होता है टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो जो हमारे पास वन मीटर स्क्वायर होगा उसमें कितना होगा, उसमें होगा one upon ten thousand hectare. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मीटर स्क्वायर होंगे यहाँ पे हम उनको टेन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो ये हमारे पास आया है two twenty six thousand four hundred. तो इसको हेक्टेयर में कन्वर्ट करने के लिए मैं क्या करूँगा, टेन थाउजेंड से डिवाइड कर दूंगा। तो मैं अपॉन में करता हूँ टेन थाउजेंड, तो हेक्टेयर बन जाएगा ये। तो ये टू जीरो से टू जीरो कट हो जाएंगी और ये आएगा टू सिक्सटी फोर। क्या आएगा, टू सिक्सटी फोर। नीचे हैं टू जीरोज तो यहाँ पे वन टू एंड पॉइंट, तो ये आएगा two point six four hectare. Next है इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो यहाँ पे हमको एक रेक्टेंगुलर फील्ड का एरिया दिया गया है जीरो पॉइंट फाइव हेक्टेयर। इसकी जो वन साइड की लेंथ है वो हमको दी गई है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव मीटर। तो हमको इसकी अदर साइड की जो लेंथ है वो मीटर्स में फाइंड आउट करनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर फील्ड, ये है जीरो पॉइंट फाइव हेक्टेयर, लेकिन हमको इसकी दूसरी साइड की जो लेंथ है ना वो फाइंड आउट करनी है मीटर्स में। तो इसलिए मैं इसको मीटर्स में कन्वर्ट कर लूँगा, ठीक है। तो एक हेक्टेयर में जो होता है ना वो होते हैं टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर। तो जीरो पॉइंट फाइव में निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो इस पॉइंट को हटाने के लिए मैं कर देता हूँ अपॉन में टेन, तो ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, तो ये आ जाएगा फाइव थाउजेंड मीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो इस रेक्टेंगुलर फील्ड का जो एरिया है वो मीटर स्क्वायर में आ जाएगा फाइव थाउजेंड।
तो इसकी वन साइड है वो कितनी है, तो वन साइड है इसकी 125 मीटर। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसकी जो दूसरी साइड है वो फाइंड आउट करनी है। तो दूसरी साइड निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, जो ये एरिया आया है ना, इसको जो गिवन साइड है उससे डिवाइड कर दूंगा। तो एरिया कितना है 5000 मीटर स्क्वायर और इसकी जो वन साइड की लेंथ है वो है 125। तो 125 से डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा, मैं सीधा इसको 25 से डिवाइड करता हूँ तो 25 फाइव जा एंड 25 टू जा, तो ये 0 0 एंड ये 5 फोर जा 20। तो इसकी अदर साइड की जो लेंथ है इस रेक्टेंगुलर फील्ड की वो आएगी 40 मीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो यहाँ पे हमको दिया गया है कि स्क्वायर का एरिया इक्वल है rectangle के एरिया के। यहाँ पे स्क्वायर की जो साइड की लेंथ है वो दी गई है 16 सेंटीमीटर और rectangle की जो लेंथ है वो यहाँ पे दी गई है 64 सेंटीमीटर। तो हमको इस rectangle की जो ब्रेथ है वो फाइंड आउट करनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है साइड ऑफ स्क्वायर, ये है 16 सेंटीमीटर। तो मैं इस साइड का यूज करके आसानी से इसका एरिया निकाल सकता हूँ। तो मैं राइट कर लेता हूँ area of square, ठीक है। तो स्क्वायर का एरिया निकालने का जो फॉर्मूला है वो होता है साइड मल्टीप्लाई साइड। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ 16 मल्टीप्लाई 16, तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, 256 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे हमको बोला गया है कि जो एरिया है rectangle का वो इक्वल है किसके, एरिया ऑफ स्क्वायर के। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ area of rectangle it is equal to area of square, area of square, ठीक है। और ये हमारे पास कितना, 256 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। यहाँ पे अपने अभी हमने निकाला था, ये आया इतना। तो यहाँ पे जो इसकी लेंथ है वो कितनी दी गई है, मैं राइट कर लेता हूँ लेंथ ऑफ rectangle वो दी गई है 64 सेंटीमीटर। कितनी है, 64 सेंटीमीटर। तो इसका जो ब्रेथ है वो कैसे निकालेंगे हम, तो ब्रेथ निकालने का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, अगर हमें एरिया दिया गया हो तो ये होता है एरिया को डिवाइड कर देते हैं गिवन साइड से। तो यहाँ पे एरिया है 256 और गिवन साइड है इसकी लेंथ जो है 64, ठीक है। तो कट कर लेंगे इसको तो ये सीधा कट जाएगा यहाँ पे 4 पे। तो इस rectangle की जो ब्रेथ है वो आएगी हमारे पास 4 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर एट। तो यहाँ पे हमको एक प्लॉट दी गई है जिसकी लेंथ है 500 मीटर एंड ब्रेथ है 300 मीटर। तो हमको इस प्लॉट का एरिया फाइंड आउट करना है हेक्टेयर्स में। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है लेंथ ऑफ प्लॉट है 500 मीटर और ब्रेथ इसकी है 300 मीटर। तो हमको इसका एरिया फाइंड आउट करना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं एरिया निकाल लेता हूँ। तो एरिया निकलेगा इस प्लॉट का लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से। तो लेंथ है इसकी 500 एंड ब्रेथ है 300। तो इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम, तो ये आ जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड यहाँ पे टू और टू फोर जीरोज, ठीक है। तो इतना मीटर स्क्वायर हो गया ये। लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि जो एरिया है ना हमको वो चाहिए हेक्टेयर्स में। तो जो हमारे पास टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होता है ना उसमें एक हेक्टेयर होता है। तो ये हमारे पास कितना है, one lakh fifty thousand metre square है। तो इसको हेक्टेयर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे हम, टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ one five and four times zero and upon में टेन थाउजेंड, ये हेक्टेयर आ गया हमारे पास। तो ये फोर जीरो से फोर जीरो कट जाएंगी, तो इस प्लॉट का जो एरिया है हमारे पास वो आएगा फिफ्टीन हेक्टेयर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर नाइन। तो यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है कि rectangle के एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ेगा अगर उसकी डायमेंशंस रखी जाती हैं डिफरेंट। तो देखिए यहाँ पे ना मैं क्या कर लेता हूँ, उस rectangle का एरिया निकाल लेता हूँ, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि उसकी मुझे डायमेंशंस नहीं दी गई हैं, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, उन डायमेंशंस को लेट कर लूँगा। तो देखिए मैं लेट कर लेता हूँ, लेट लेंथ ऑफ rectangle, कि मान लीजिए उस rectangle की जो लेंथ है वो क्या है, ये मैं ले लेता हूँ एक्स सेंटीमीटर, ठीक है, और इसकी ब्रेथ को भी मैं लेट कर लेता हूँ, ये है मान लीजिए वाई सेंटीमीटर। तो इसका एरिया क्या होगा, तो rectangle का एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो एक्स मल्टीप्लाई वाई क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स वाई सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो rectangle का जो एरिया है हमारे पास आ गया है एक्स वाई सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी इसमें तीन पार्ट हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो पहले पार्ट में क्या कहता है कि अगर इसकी लेंथ को डबल किया जाता है तो जो और ब्रेथ को रखा जाता है सेम, तो इसके एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे पहले पार्ट में क्या बोला गया है, लेंथ को रखा जाता है डबल, तो मैं राइट कर लेता हूं न्यू लेंथ, ठीक है। तो नई लेंथ को क्या रखा जाता है, डबल रखा जाता है। तो पहली लेंथ कितनी थी एक्स, तो नई लेंथ क्या हो जाएगी इसका डबल हो जाएगी, तो यह आ जाएगा टू एक्स सेंटीमीटर। और ब्रेथ को रखा जाता है सेम, तो ब्रेथ मैं एज इट इज राइट कर देता हूँ यहाँ पे ये वाई सेंटीमीटर, ठीक है। तो एरिया कितना आएगा, तो देखिए यहाँ पे एरिया आ जाएगा लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, मतलब टू एक्स मल्टीप्लाई वाई, तो two x y centimetre square. तो एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ा, देखिए पहले कितना था एरिया, ये था एक्स वाई सेंटीमीटर स्क्वायर, और अभी हो गया है two x y centimetre square, तो ये वाला एरिया पहले वाले से डबल हो गया है। तो मैं राइट करूंगा एरिया विल बी डबल, तो राइट करते हैं एरिया विल बी डबल्ड, ठीक है। सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। तो सेकंड पार्ट में क्या बोला है कि अगर इसकी ब्रेथ को क्या आता है डबल और लेंथ को रखा जाता है सेम, तो इसके एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मैं राइट कर लेता हूं यहाँ पे ब्रेथ को डबल किया जा रहा है ना, तो राइट करते हैं न्यू ब्रेथ, न्यू ब्रेथ, ठीक है। तो नई ब्रेथ कितनी है इसकी, डबल हो जाएगी, पहले कितनी थी वाई, तो ये हो जाएगा टू वाई सेंटीमीटर, ठीक है। और इसकी जो लेंथ है उसको सेम रखा जाता है, तो पहले कितनी थी एक्स थी, तो एक्स सेंटीमीटर। एरिया निकाल लेते हैं इसका, तो एरिया कितना आ जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो लेंथ टू वाई, लेंथ इसकी एक्स है और ये ब्रेथ है इसकी, तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये आ जाएगा two x y centimetre square, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस पे क्या इफेक्ट पड़ा एरिया पे, तो ये पहले वाले एरिया से क्या हो गया, डबल हो गया है, ठीक है। तो मैं राइट करूंगा area will be doubled, area will be डबल्ड, ठीक है। अभी इसके थर्ड पार्ट को देखते हैं। तो थर्ड पार्ट में देखिए क्या बोला गया है, its length and breadth are both double. इसकी लेंथ और ब्रेथ जो है वो दोनों ही क्या हो जाती हैं, डबल हो जाती हैं। तो मैं राइट करता हूँ न्यू लेंथ। तो न्यू लेंथ कितनी है इसकी, पहले एक्स थी तो डबल हो जाएगी तो क्या हो जाएगा टू एक्स सेंटीमीटर। और न्यू ब्रेथ तो ये टू वाई सेंटीमीटर है ना, डबल हो जाएगी पहले वाली से, पहले वाली वाई थी तो ये टू वाई हो जाएगी। तो इसका न्यू एरिया क्या हो जाएगा, तो एरिया क्या बनेगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो लेंथ कितनी थी टू एक्स और ये टू वाई, तो मैं ऐसे राइट कर लेता हूँ इसको two x multiply two y, तो ये हो जाएगा four x y centimetre square. तो एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ा, देखिए पहला था एक्स वाई सेंटीमीटर स्क्वायर, अभी हो गया है four x y centimetre square, तो मतलब चार गुना हो गया इसका। तो राइट करेंगे area will be four times, area will be four times, ठीक है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर टेन। तो यहाँ पे हमें तीन पार्ट्स दिए गए हैं जिनमें स्क्वायर की जो साइड्स हैं वो दी गई हैं डिफरेंट। तो हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि इन स्क्वायर्स का जो एरिया है वो ओरिजिनल एरिया पे क्या इफेक्ट करेगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है let original side of square it is equal to x centimetre, कि मान लीजिए स्क्वायर की जो ओरिजिनल साइड है वो क्या है, एक्स सेंटीमीटर है, तो इसका जो ओरिजिनल एरिया है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइड मल्टीप्लाई साइड। तो साइड है यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स, तो ये आएगा एक्स स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इसका फर्स्ट पार्ट ले लेते हैं हम, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है कि अगर इसकी साइड को डबल कर दिया जाए तो एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ न्यू साइड, ठीक है। तो न्यू साइड क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। किसकी डबल हो जाएगी, जो इसकी ओरिजिनल साइड है। तो ओरिजिनल साइड कितनी है, ये है एक्स, तो न्यू साइड हो जाएगी इसकी डबल टू एक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका जो न्यू एरिया है वो क्या होगा, तो न्यू एरिया हम कैसे निकालेंगे, स्क्वायर का एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है साइड मल्टीप्लाई साइड। तो साइड है हमारी न्यू टू एक्स, तो मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स, तो यह आ जाएगा four x square centimetre square. देखिए जब हम एक ही वेरिएबल को मल्टीप्लाई करते हैं ना अगेन अगेन एंड अगेन, तो हम क्या करते हैं वहाँ पे वेरिएबल को राइट करते हैं और जितनी बार भी वो आया है उसके ऊपर पावर लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वेरिएबल दो बार आया है ना, तो मैंने दो बार यहाँ पे पावर लगा दी। सेम मैंने यहाँ पे किया था, तो एक्स दो बार था तो x to the power two कर दिया है। अगर यहाँ पे तीन बार होता तो मैं लिखता x to the power three, ठीक है। तो अभी देखिए क्या इफेक्ट पड़ा है इसके एरिया पे, तो ये ओरिजिनल एरिया से फोर टाइम्स हो गया है। पहला एक्स स्क्वायर था और अभी आ गया है फोर एक्स स्क्वायर। तो मैं यहाँ पे राइट करूंगा area will be four times, area will be four times, ठीक है। सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। तो सेकंड पार्ट में यहाँ पे क्या दिया गया है कि अगर इसकी साइड को ट्रिपल कर दिया जाए, तो मैं यहाँ पे राइट करूंगा न्यू साइड, तो इसकी जो नई साइड है वो हो जाएगी कितनी, थ्री एक्स सेंटीमीटर हो जाएगी। पहले एक्स थी, ट्रिपल करेंगे तो थ्री एक्स सेंटीमीटर। तो इसका जो न्यू एरिया है वो क्या हो जाएगा, साइड मल्टीप्लाई साइड, तो three x multiply three x, ये हो जाएगा नाइन एक्स और एक्स दो बार है तो पावर आ जाएगा two, nine x square centimetre square. तो एरिया पे क्या इफेक्ट पड़ा है, ये हो गया है इसका नाइन टाइम्स, ठीक है। तो राइट करेंगे area will be, area will be nine times, ठीक है। इसके थर्ड पार्ट को देखते हैं यहाँ पे। तो देखिए थर्ड पार्ट में हमको क्या दिया गया है कि अगर इसकी साइड आधी हो जाए, ठीक है, तो क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे राइट करूंगा न्यू साइड। तो पहले x थी तो अभी क्या हो जाएगी, इसकी हाफ हो जाएगी, x अपॉन टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो न्यू एरिया क्या होगा, तो वही करेंगे साइड मल्टीप्लाई साइड, तो x upon two multiply x upon two, तो ये हो जाएगा x का x राइट करेंगे, दो बार है तो स्क्वायर, ठीक है, और अपॉन में टू टू जा फोर, तो एक्स स्क्वायर अपॉन फोर हो जाएगा। मतलब वो उसका क्या हो जाएगा, और ये फोर्थ वन फोर्थ हो जाएगा, ठीक है ना। पहले एक्स स्क्वायर था तो अभी एक्स स्क्वायर अपॉन फोर आया है, तो हम राइट करेंगे area will be, area will be one fourth, ठीक है, one fourth of original area. Next है इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो यहाँ पे हमें एक प्लेग्राउंड दिया गया है जिसकी लेंथ है थ्री हंड्रेड मीटर और ब्रेथ है वन सेवेंटी मीटर। तो हमको इस प्लेग्राउंड पर ग्रास प्लांट करने का जो कॉस्ट है वो फाइंड आउट करना है। अगर एक हेक्टेयर ग्रास प्लांट का जो कॉस्ट है वो आता है रुपीज़ एट्टी। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है लेंथ ऑफ प्लेग्राउंड, ये है थ्री हंड्रेड मीटर, और इस प्लेग्राउंड की जो ब्रेथ है वो है वन सेवेंटी मीटर। तो इसका एरिया निकालेंगे, ठीक है। तो एरिया ऑफ प्लेग्राउंड ये क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो आएगा थ्री हंड्रेड मल्टीप्लाई वन सेवेंटी, तो सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन और इसमें थ्री जीरो है, ठीक है। तो ये आ जाएगा fifty one thousand metre square इसका एरिया, ठीक है। एरिया ही क्यों निकाला, क्योंकि जो ग्रास प्लांट कर रहे हैं हम वो इसके इनसाइड में कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमको क्या चाहिए, उसका रीजन चाहिए। तो अभी देखिए यहाँ पे जो कॉस्ट है वन हेक्टेयर की वो कितनी है, एट्टी है। तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा cost of ten thousand metre square, ठीक है। तो ये क्या आएगा, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर का ये आएगा यहाँ पे एट्टी। टेन थाउजेंड क्यों लिखा मैंने यहाँ पे, क्योंकि एक हेक्टेयर में टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होते हैं। तो अभी राइट करेंगे cost of one metre square, तो एक मीटर स्क्वायर का निकालेंगे तो ये आ जाएगा एट्टी अपॉन टेन थाउजेंड, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ मैं राइट करता हूँ fifty one thousand metre square, तो ये हो जाएगा जितना एक का है ना उसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, तो एट्टी अपॉन के ten thousand and multiply fifty one thousand, तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट होंगी, ये जीरो से ये जीरो, तो ये आएगा फिफ्टी वन मल्टीप्लाई एट, तो एट वन जा एट, एट फाइव जा फोर्टी, तो इस प्लेग्राउंड में जो ग्रास प्लांट करने का कॉस्ट है वो आएगा रुपीज़ फोर हंड्रेड एट। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमें एक वुडन डोर दिया गया है जिसकी हाइट है two metre eight centimetre and width है वन पॉइंट टू मीटर। इस वुडन डोर में चार ग्लास पेन्स फिट किए गए हैं, जिनमें से हर एक ग्लास पेन की जो हाइट है वो है फोर्टी सेंटीमीटर एंड विड्थ है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो हमको यहाँ पे इस डोर में जितनी वुड का यूज किया गया है उसका एरिया फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे जितनी वुड का यूज किया गया है ना वो मैंने इस रेड पेन से सेड की हुई है, ठीक है ना। ये यहाँ पे वो वुड है जो इसमें यूज की गई है। इसका एरिया कैसे निकालेंगे? इसका एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले निकालेंगे इस डोर का एरिया और उसमें से इन चारों ग्लास पेन का जो एरिया है उसको माइनस कर देंगे, तो ये जो शेडेड पार्ट है इसका ये निकल आएगा। और ये शेडेड पार्ट क्या है यहाँ पे, ये है इसमें जितनी वुड यूज की गई है। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसकी डायमेंशंस राइट कर ली है, डोर एंड ग्लास पेन। तो यहाँ पे जो ये ग्लास पेन है इसकी लेंथ है फोर्टी सेंटीमीटर, ब्रेथ ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। डोर की यहाँ पे जो लेंथ है वो है टू मीटर एट सेंटीमीटर। तो इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ना सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेता हूँ, क्योंकि दोनों को मुझे सेम यूनिट में रखना है। ये सेंटीमीटर में है तो मैं इसको भी सेंटीमीटर में राइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे टू मीटर को कन्वर्ट करेंगे किसमें, सेंटीमीटर में। तो एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो दो मीटर में दो हंड्रेड सेंटीमीटर मतलब टू हंड्रेड सेंटीमीटर एंड प्लस में एट, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड एट सेंटीमीटर। इसकी जो यहाँ पे ब्रेथ है वो कितनी है, वो है वन पॉइंट टू मीटर, ठीक है भाई। तो वन पॉइंट टू मीटर, अब देखिए ये वन पॉइंट टू मीटर ना ये नहीं है कि ये वन पॉइंट जीरो टू, ऐसे नहीं है, ये है हमारे पास कौन सा वन पॉइंट टू जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे ये वन मीटर और ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो ये कैसे आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा वन का वन हंड्रेड एंड प्लस में ट्वेंटी, तो ये वन हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। इससे देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे जब भी हम क्या लिखते हैं, पीछे लिखते हैं ना इसको पॉइंट के बाद, देखिए मीटर के मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड होते हैं, लेकिन पॉइंट के बाद हम हमेशा क्या करते हैं, इसमें दो डिजिट लगाते हैं सेंटीमीटर लिखने के लिए, ठीक है। अगर ये ओनली ये होता ना कि वन पॉइंट टू मीटर, तो हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है, वन पॉइंट जीरो टू, तो ये वन पॉइंट टू मीटर मानते हैं इसको, तब आ जाता है ये वन हंड्रेड टू। अब इसने खाली ये वन पॉइंट टू लिखा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे डबल डिजिट में रखेंगे तो ये जीरो आ जाएगा इसके पीछे, तो वन पॉइंट टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। एरिया निकाल लेते हैं, तो देखिए एरिया कितना आएगा इसका, ये आ जाएगा इनको मल्टीप्लाई करके, तो टू हंड्रेड एट एंड मल्टीप्लाई ये वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो मल्टीप्लाई करते हैं इसको तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स एंड ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो टू फोर नाइन सिक्स और ये जीरो, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आएगा डोर का, ठीक है। अभी ग्लास पेन का ले लेते हैं, तो ग्लास पेन का यहाँ पे ये डायमेंशंस हैं, एरिया निकाल लेते हैं, तो लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ करेंगे मतलब फोर्टी मल्टीप्लाई ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा फोर टू जा एट, एट हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये देखिए ये ना वन ग्लास पेन का एरिया है, ठीक है ना, वन ग्लास पेन का ये ओनली।
ये 800 सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन यहाँ पे ग्लास पेन कितने हैं, यहाँ पे है चार, तो चार ग्लास पेन का एरिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 800 मल्टीप्लाई फोर, तो ये आ जाएगा 3200 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्या करना है, यहाँ पे एरिया वुड का एरिया निकालना है, तो मैं राइट कर देता हूँ area of wood, area of wood, ठीक है, जो इस डोर में यूज की गई है। तो ये कैसे निकालेंगे हम, ये निकालेंगे एरिया ऑफ डोर में से, ठीक है, माइनस कर देंगे area of four glass pane, area of four glass panes. तो एरिया ऑफ वुड कितना है यहाँ पे, ये है 24,960, इसमें से माइनस कर देंगे कितने को, ये फोर ग्लास पेन का जो एरिया है, तो ये है 3200, और जब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 21,760 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो 21,700 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। अब अगर इसको हमें मीटर स्क्वायर में निकालना हो तो क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पे ये मैं राइट करूंगा 21760, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो डिवाइड करते हैं किससे, 100 से। लेकिन यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब क्या है कि ये है दो बार, तो एक सेंटीमीटर मल्टीप्लाई एक सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर का तो 100 आ गया मीटर में कन्वर्ट करने के लिए, दूसरे का कितना आ जाएगा, ये 100 आ जाएगा, ठीक है, ये मीटर स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे देखिए 21760, 1 2 3 4, तो पीछे से चार नंबर छोड़ेंगे, 1 2 3 4, तो आएगा 2.1760 मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 13। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक विंडो के लिए कितने स्क्वायर मीटर्स ग्लास की रिक्वायरमेंट होगी जिसमें 12 पेन्स हैं। यहाँ पर हर एक पेन की जो मेजरमेंट है वो है 25 सेंटीमीटर बाई 16 सेंटीमीटर, मतलब इस पेन की जो लेंथ है वो है 25 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 16 सेंटीमीटर। तो इसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे वन पेन का जो एरिया है वो निकाल लेंगे और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 12 से। तो इस तरह से हमें पता लग जाएगा कि यहाँ पे विंडो के लिए कितने स्क्वायर मीटर्स ग्लास की रिक्वायरमेंट होगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है लेंथ ऑफ ईच पेन, तो ये है 25 सेंटीमीटर। अभी मैं यहाँ पे इसकी ब्रेथ और राइट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ब्रेथ क्या है यहाँ पे हर एक पेन की, ये है 16 सेंटीमीटर। एरिया निकाल लेते हैं इसका, तो एरिया ऑफ ईच पेन ये क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो 25 मल्टीप्लाई आ जाएगा 16, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, तो ये आ जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी एंड सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू और एट फोर्टी, तो ये आएगा 400 सेंटीमीटर स्क्वायर वन पेन का जो एरिया है। अब इसने बोला है कि उस विंडो में 12 पेन्स हैं, तो क्या करेंगे यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 12 से। तो मैं यहाँ पे राइट करता हूँ एरिया ऑफ 12 पेन्स, ठीक है, तो वन पेन के एरिया को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व से, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट एंड यहाँ पे ये डबल जीरो, तो four eight double zero centimetre square आ जाएगा ट्वेल्व पेन्स का एरिया। लेकिन यहाँ पे उसने बोला है कि उसको रिक्वायरमेंट है कि इसमें स्क्वायर मीटर्स में, तो क्या करेंगे इसको मीटर स्क्वायर में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम राइट करते हैं फोर एट डबल जीरो। अब देखिए यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर है, एक सेंटीमीटर होता तो हम क्या करते, हंड्रेड से डिवाइड करते, लेकिन यहाँ पे है डबल सेंटीमीटर, तो इसलिए यहाँ पे हम डबल हंड्रेड से डिवाइड करेंगे इसको। तो ये क्या हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे यहाँ पे और ये आ जाएगा फोर्टी एट। नीचे देखते हैं जीरो कितनी है यहाँ पे, वन टू, तो डिजिट्स लीव करते हैं यहाँ से पीछे से वन टू एंड पॉइंट ये जीरो, तो ये आ जाएगा zero point four eight metre square. तो उस विंडो के लिए हमको zero point four eight metre square glass की रिक्वायरमेंट होगी। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि स्क्वायर शेप की फ्लोर टाइल्स हैं जिनकी साइड की लेंथ है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ऐसी कितनी नंबर ऑफ टाइल्स की रिक्वायरमेंट होगी एक रेक्टेंगुलर लॉन के लिए जिसकी यहाँ पे लेंथ दी गई है ट्वेल्व मीटर और विड्थ दी गई है टेन मीटर। और हमको यहाँ पे इस रेक्टेंगुलर लॉन में टाइल लगाने का जो खर्चा है वो भी फाइंड आउट करना है। अगर एक टाइल की कॉस्ट पड़ती है आठ रुपये, तो इसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखिए सबसे पहले निकालेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ टाइल्स और फिर जो नंबर ऑफ टाइल्स आ जाएंगी उसको मल्टीप्लाई कर देंगे एट से, तो खर्चा भी आ जाएगा। अब नंबर ऑफ टाइल्स कैसे निकालेंगे, ये निकालेंगे हम रेक्टेंगुलर लॉन के एरिया को डिवाइड करके किससे, वन टाइल के एरिया से, तो नंबर ऑफ टाइल्स निकल आएगा। ठीक है, तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है लॉन एंड टाइल। तो लॉन की जो यहाँ पे लेंथ है वो कितनी दी गई है, वो दी गई है ट्वेल्व मीटर। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस मीटर को कन्वर्ट कर लेते हैं सेंटीमीटर में, क्योंकि जो टाइल की लेंथ है वो दी गई है हमको सेंटीमीटर में। अब या तो आप इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें या फिर इस टाइल की लेंथ को आप किस में कन्वर्ट करें, मीटर में। ठीक है, हमको सेम यूनिट में रखना है बस। अब क्या करेंगे, यहाँ पे इस मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड, ये आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, तो ट्वेल्व मीटर में हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड सेंटीमीटर। अभी इसकी राइट कर लेते हैं विड्थ को, तो विड्थ कितनी है इसकी, ये है टेन मीटर। सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई हंड्रेड करके ये वन थाउजेंड सेंटीमीटर। एरिया निकालेंगे इसका, तो एरिया कितना आ जाएगा, एरिया आ जाएगा यहाँ पे इसका लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से, तो लेंथ कितना है इसका ट्वेल्व हंड्रेड आया और ब्रेथ आया इसका वन थाउजेंड। मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, वन टू। अच्छा ऐसा करते हैं इसको ना इतना ही छोड़ देते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके बाद भी तो हमको ये डिवाइड ही करना होगा, फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई करने से कोई बेनिफिट नहीं होगा, तो मैं यहाँ पे इतना छोड़ देता हूँ इसको। ठीक है, देखेंगे इसका कैसे आगे यूज होगा। अभी देखिए टाइल को ले लेते हैं, तो टाइल में जो साइड की लेंथ है इसकी वो कितनी है, वो है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, एरिया निकाल लेते हैं इसका टाइल का, तो एरिया आ जाएगा हमारा क्या, साइड मल्टीप्लाई साइड जो है ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, तो इसको भी इतना छोड़ देते हैं, ये आ जाएगा इतना centimetre square. Number of tile कैसे निकालेंगे, तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ नंबर ऑफ टाइल्स। तो नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे राइट करेंगे area of लॉन, इसको डिवाइड कर देंगे एरिया ऑफ टाइल से, एरिया ऑफ टाइल, ठीक है। तो एरिया ऑफ लॉन कितना है हमारे पास, ये है वन टू डबल जीरो, ठीक है, एंड मल्टीप्लाई वन थाउजेंड। और एरिया ऑफ टाइल कितना ये है twenty five multiply twenty five, तो राइट करते हैं twenty five multiply twenty five, ठीक है। ट्वेंटी फाइव से कर लेते हैं इसको डिवाइड, ट्वेंटी फाइव वन जा, ट्वेंटी फाइव फोर जा, ठीक है भाई। अब यहाँ पे पाँच से कर लेता हूँ मैं, फाइव फाइव जा एंड फाइव एट जा, फिर मैं यहाँ पे फाइव से कर लेता हूँ तो फाइव वन जा एंड यहाँ पे फाइव टू जा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, यानी ये जीरो। तो ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर और जीरो को मल्टीप्लाई कर लेते हैं एट से, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा यहाँ पे एट जीरो एट फोर जा थर्टी टू, टू जा सिक्सटीन और three nineteen, one thousand nine hundred twenty, इतनी टाइल्स आ जाएंगी, ठीक है ना, जि-, जिनको हम क्या करेंगे इस लॉन में लगाएंगे। अब यहाँ पे कॉस्ट निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे राइट करते हैं कॉस्ट ऑफ वन टाइल, ठीक है। एक टाइल की कॉस्ट कितनी है यहाँ पे, ये है आठ रुपये। तो cost of one nine two zero tiles, इनकी कॉस्ट कितनी पड़ेगी, तो वन नाइन टू जीरो मल्टीप्लाई कर देंगे एट से, तो ये आ जाएगा हमारे पास एट जीरो टू ज़ा सिक्सटीन, नाइन ज़ा सेवेंटी टू और वन सेवेंटी थ्री, एट वन ज़ा एट एंड सेवन फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा fifteen thousand three hundred sixty. Next है इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो यहाँ पे हमको एक रूम दिया गया है जिसकी लेंथ है ट्वेंटी सिक्स मीटर और विड्थ है फिफ्टीन मीटर। इस रूम के फ्लोर पर हमको एक स्क्वायर कारपेट डालना है जिसकी साइड की लेंथ है फोर्टीन मीटर। तो हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि इस रूम का जो नॉट कारपेटेड एरिया है वो कितना है। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रूम के एरिया में से ये जो कारपेट का एरिया है इसको माइनस कर देंगे, तो हमारा जो ये नॉट कारपेटेड एरिया है जिसको मैंने, अ, रेड पेन से सेट किया है वो निकल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है रूम एंड कारपेट। तो इधर रूम की जो डायमेंशन है उनको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ इसकी लेंथ, वो है ट्वेंटी सिक्स मीटर। इसकी विड्थ राइट कर लेता हूँ जो है यहाँ पे फिफ्टीन मीटर। अभी निकाल लेते हैं इसका एरिया। तो एरिया कितना आएगा यहाँ पे, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाई फिफ्टीन, ये आ जाएगा फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी एंड टू ज़ा थर्टी और nine thirty nine, three ninety metre square. Carpet का एरिया निकालते हैं यहाँ पे, तो इसकी जो साइड की लेंथ है वो कितनी है, वो है फोर्टीन मीटर। तो इसका एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कैसे आएगा, साइड मल्टीप्लाई साइड, ठीक है ना। कारपेट कैसी है, स्क्वायर कारपेट है, तो फोर्टीन मल्टीप्लाई फोर्टीन, ये आ जाएगा यहाँ पे one hundred ninety six metre square. तो हमको निकालना है अनकारपेटेड एरिया, ठीक है। तो मैं राइट कर देता हूँ नॉट कारपेटेड एरिया, ठीक है। तो ये कैसे आएगा, ये आएगा रूम के एरिया में से माइनस करके कारपेट के एरिया को। तो मैं राइट करूंगा यहाँ पे area of room, area of room minus area of carpet, तो ये आएगा 390 माइनस वन नाइन्टी सिक्स। तो जब 390 में से 196 माइनस करेंगे तो ये आएगा 194 मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा अनकारपेटेड एरिया है। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 16। तो यहाँ पे हमको एक रूम दिया गया है जिसकी लेंथ है 12 मीटर और विड्थ है 8 मीटर। तो इस रूम के फ्लोर को कवर करने के लिए हमको 75 सेंटीमीटर चौड़ाई का कितना लंबा कारपेट चाहिए, ये मीटर में फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो इस रूम का एरिया है ना, इसको डिवाइड कर देंगे किससे, इसकी जो विड्थ है कारपेट की इससे। क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ पे इन दोनों का एरिया इक्वल होगा, जितना इसके रूम के फ्लोर का एरिया है उतना ही इस कारपेट का एरिया होगा, क्योंकि ये जो कारपेट है वो इस रूम के फ्लोर पे डाली जानी है इसको कवर करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैं राइट कर लेता हूँ रूम एंड कारपेट। तो रूम की जो लेंथ है यहाँ पे वो कितनी है, वो है 12 मीटर, और इसकी जो विड्थ है वो यहाँ पे कितनी है, 8 मीटर है। तो एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कैसे आएगा इसका, ये आएगा 12 मल्टीप्लाई 8। तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं करता, इतना ही छोड़ देता हूँ इसको, तो ये आएगा मीटर स्क्वायर। ठीक है भाई, अभी यहाँ पे कारपेट ले लेते हैं। तो कारपेट की जो यहाँ पे लेंथ विड्थ है, ठीक है, वो कितनी है, वो है 75 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हमको डिवाइड करना है, तो ये जो डायमेंशन है ये होनी चाहिए सेम यूनिट में, ये तो मीटर में है और ये सेंटीमीटर में, तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेता हूँ। ठीक है, क्योंकि इसने बोला है कि जो लेंथ है कारपेट की वो किसमें होनी चाहिए, मीटर में होनी चाहिए। तो ये आ जाएगा 75 सेंटीमीटर को जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड करेंगे 100 से। ठीक है, तो ये आ जाएगा कितना, 0.75 मीटर, इतना आ गया। अब हमें क्या करना है, इसकी लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो मैं यहाँ पे राइट करूंगा length of carpet, length of carpet. तो ये कैसे आएगा, ये आएगा area of room, area of room, इसको डिवाइड कर देंगे ब्रेथ ऑफ कारपेट से। ठीक है ना, ब्रेथ ऑफ कारपेट। तो एरिया ऑफ रूम कितना है, ये है 12 मल्टीप्लाई 8, और जो यहाँ पे कारपेट की ब्रेथ है वो कितनी है, 0.75 है। अब ये पॉइंट हटा लेते हैं, यहाँ पे पॉइंट हटाएंगे तो ये आएगा तो अपॉन में, लेकिन अपॉन के अपॉन में है तो ये पहुंच जाएगा कहाँ पे, ऊपर। तो 20 से मल्टीप्लाई, अ, डिवाइड कर देते हैं इसको, तो 25 थ्री जा, 25 फोर जा, इस 3 से कर लेते हैं, 3 वन जा, 3 फोर जा, तो ये आ गया 4 फोर जा 16, 16 एट जा 128। तो 128 मीटर इस कारपेट की जो लेंथ है होगी। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 17। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि 10 सेंटीमीटर लेंथ और 7 सेंटीमीटर ब्रेथ के कितने नंबर ऑफ रेक्टेंगुलर टाइल्स की रिक्वायरमेंट होगी एक फ्लोर को कवर करने के लिए, जिसकी लेंथ है 14 मीटर एंड ब्रेथ है twelve is to one upon two metre. तो यहाँ पे हमको इनका कॉस्ट भी फाइंड आउट करना है टाइल्स का, इस फ्लोर में लगाने का अगर यहाँ पर 100 टाइल्स का कॉस्ट पड़ता है पाँच रुपये। तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, जो नंबर ऑफ टाइल्स है उसको निकालेंगे और उसको निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, जो ये फ्लोर का एरिया है इसको डिवाइड करना होगा टाइल के एरिया से, तो नंबर ऑफ टाइल्स निकल आएंगी। फिर हम यहाँ पे यूनिटरी मेथड का यूज करके जो कॉस्ट है इन टाइल्स की वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने राइट किया है फ्लोर एंड टाइल। तो टाइल की ये डायमेंशंस हैं, length 10 centimetre, breadth 7 centimetre. इसका निकाल लेते हैं हम यहाँ पे एरिया, ठीक है। तो एरिया क्या आ जाएगा, ये आएगा 10 मल्टीप्लाई 7, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से, तो 10 मल्टीप्लाई 7 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। मैं यहाँ पे इनको मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ जिससे कि आगे मुझे कैलकुलेशन में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। मतलब इससे कैलकुलेशन जो है हमारी ईजी हो जाती है। अभी यहाँ पे फ्लोर की डायमेंशन है, लेंथ दी हुई है 14 मीटर, तो इस मीटर को मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लूंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे ये दोनों सेम यूनिट में चाहिए। या तो आप इसको मीटर में कन्वर्ट कर लें या फिर आप इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लें, बस यहाँ पे यूनिट सेम होनी चाहिए। तो 14 मीटर का हो जाएगा 1400 सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, तो 14 मल्टीप्लाई 100 हो जाएगा 1400 सेंटीमीटर। ब्रेथ देखिए इसकी कितनी है, ये है twelve is to one upon two metre. Mix improper में करेंगे तो ये आएगा twenty five upon two metre. इसको सेंटीमीटर में ले लेते हैं तो ये आएगा twenty five upon two multiply by hundred, तो टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, ये सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा 1250 सेंटीमीटर। एरिया निकालते हैं इसका, तो ये आ जाएगा यहाँ पे लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो लेंथ कितनी one four double zero and multiply one two five zero centimetre square, ठीक है। कैलकुलेशन यहाँ पे मतलब इसको मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं जिससे कि कैलकुलेशन ईजी हो। तो नंबर ऑफ टाइल्स निकाल लेते हैं यहाँ पे। तो नंबर ऑफ टाइल्स कैसे आएगा, ये आएगा इसके एरिया को डिवाइड करके किससे, इससे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ फ्लोर का एरिया ऊपर और इसको डिवाइड कर देते हैं टाइल के एरिया से, तो ये है टेन मल्टीप्लाई सेवन, तो जीरो से जीरो एंड ये सेवन टू जा फोर्टीन, तो one twenty five zero and multiply twenty, ये कितना आ जाएगा, देखिए one twenty five multiply two हो जाएगा टू हंड्रेड फिफ्टी, एंड यहाँ पे एक दो, इसके पीछे दो जीरो और लगा देंगे, तो 25,000 टाइल्स की यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी। अब इनकी कॉस्ट निकाल लेते हैं, तो मैं राइट करता हूँ कॉस्ट ऑफ कितने टाइल का दिया हुआ है यहाँ पे, 100 टाइल का दिया हुआ है, 100 टाइल्स, ठीक है। तो ये कितना पड़ता है इसको, ये पड़ता है पाँच रुपये, एंड यहाँ पे cost of one tile unitary method का यूज करेंगे तो ये फाइव अपॉन हंड्रेड। अभी निकाल लेते हैं हम किसका, जितनी यहाँ पे टाइल्स आई है 25,000 टाइल्स का, तो ये five upon hundred and multiply twenty five thousand, तो दो जीरो से दो जीरो और यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा one hundred twenty five and यहाँ पे ये जीरो, तो इन 25,000 टाइल्स को लगाने का जो कॉस्ट है वो आएगा rupees one thousand two hundred fifty. Next है इसका क्वेश्चन नंबर 18। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक लेंथ जिसकी लेंथ है 180 मीटर और विड्थ है 5 मीटर, इसको पक्का किया जाना है ईंटों से, जिनकी लेंथ है यहाँ पे 20 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 15 सेंटीमीटर। तो हमको यहाँ पे जितनी नंबर ऑफ ब्रिक्स की रिक्वायरमेंट होती है उनका फाइंड आउट करना है कॉस्ट। अगर यहाँ पर 1000 ईंट का जो कॉस्ट है वो पड़ता है रुपीज सेवन हंड्रेड फिफ्टी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो निकालेंगे नंबर ऑफ ब्रिक्स, उसके बाद जितनी नंबर ऑफ ब्रिक्स आएंगी यहाँ पे उनका कॉस्ट निकाल लेंगे, ठीक है ना, यूनिटरी मेथड का यूज करके। तो नंबर ऑफ ब्रिक्स कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ ब्रिक्स निकालेंगे हम जो यहाँ पे ये लेन है इसके एरिया को डिवाइड कर देंगे ब्रिक के एरिया से एक के, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ ब्रिक्स आ जाएंगी, फिर हम यहाँ पे उनकी कॉस्ट निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लेन और ब्रिक अलग अलग राइट किए हैं जिससे कि उनकी मैं डायमेंशंस राइट कर सकूं। तो जो यहाँ पे ब्रिक के डायमेंशंस हैं वो दी गई हैं, लेंथ यहाँ पे है उसकी 20 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 15 सेंटीमीटर। अभी मैं यहाँ पे लेंथ के जो डायमेंशंस हैं उनको राइट कर लेता हूँ। तो लेंथ है यहाँ पे 180 मीटर, जिसको मैं क्या करूँगा सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लूँगा, ठीक है। दो चीज़ें कर सकते हैं, या तो आप इसको सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट कर लें या फिर इसको मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लें, ये ऑलरेडी सेंटीमीटर में है ही, ठीक है। क्यों करते हैं इसको ऐसे, क्योंकि हमको यहाँ पे डिवाइड करना होगा तो ये चीज़ें होनी चाहिए किसमें, सेम यूनिट में। तो अभी मैं इसको सेंटीमीटर में बदल लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे है 180 मीटर और एक मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर। तो इस मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए मैं कर दूंगा मल्टीप्लाई बाई 100, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर में। तो अभी मल्टीप्लाई कर लें इसका, तो ये हो जाएगा 180 और इसके पीछे दो जीरो और, तो ये आ जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। ब्रेथ निकाल लें इसकी, तो ब्रेथ यहाँ पे क्या दी गई है इसकी, ये दी गई है 5 मीटर। तो अभी इसको सेंटीमीटर में बदल लें तो सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, 5 मल्टीप्लाई 100, ये हो जाएगा 500 सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब यहाँ पे इसका एरिया निकाल लेते हैं, तो एरिया क्या आ जाएगा, तो एरिया देखिए क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो लेंथ कितना है, ये है one eight triple zero and multiply ये 500, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। मैं इसको मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, इतना ही छोड़ देता हूँ जिससे कि मुझे आगे जाके कैलकुलेशन में आसानी हो। इसका एरिया और निकाल लेते हैं, ठीक है ना, ब्रिक का। तो ब्रिक का एरिया कैसा आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, जो कि आएगा हमारे पास 20 मल्टीप्लाई 15 सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी क्या करते हैं, नंबर ऑफ टाइल्स निकालते हैं। तो नंबर ऑफ टाइल्स, तो ये क्या होगा, ये होगा हमारे पास जो लेन का एरिया है इसको डिवाइड कर देंगे ब्रिक के एरिया से। मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ area of lane, area of lane divide by area of brick, ठीक है।
तो राइट कर लेते हैं यहाँ पे लेन के एरिया को one eight triple zero and multiply five hundred divide कर देते हैं ब्रिक के एरिया से, तो ये ट्वेंटी मल्टीप्लाई फिफ्टीन। तो कट करते हैं इसको यहाँ पे, देखिए जीरो से जाएगा जीरो पे एंड इससे कट करते हैं तो ये टू नाइन जा एटीन, ठीक है ना, ये डबल जीरो, तो नाइन हंड्रेड आ गया। फिफ्टीन से कट करते हैं, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, तो ये आ गया सिक्सटी। सिक्सटी और फाइव हंड्रेड का जो मल्टीप्लाई वो कितना आएगा हमारे पास, ये आएगा सिक्स फाइव जा थर्टी, ठीक है। एंड यहाँ पे एक दो तीन जीरो और है, तो ये आ गया थर्टी थाउजेंड ब्रिक्स आ गया, ठीक है। कितना आ गया, अच्छा टाइल्स नहीं है यहाँ पे, हमारा क्या था, ब्रिक्स था, तो ब्रिक्स लिखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो नंबर ऑफ ब्रिक्स कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड। अब यहाँ पे कॉस्ट राइट करते हैं इसकी, तो cost of one thousand bricks, तो वन थाउजेंड ब्रिक्स का जो कॉस्ट है वो कितना दिया गया है यहाँ पे, ये दिया गया है rupees seven hundred fifty. Unitary method का यूज करेंगे तो वन ब्रिक का निकालेंगे यहाँ पे, ये आएगा seven fifty upon one thousand. निकालना किसका है मुझे, थर्टी थाउजेंड का निकालना है, ठीक है। तो मैं राइट करूंगा सेवन फिफ्टी अपॉन के ये one thousand and multiply by thirty thousand, तो ये तीन जीरो से जाएगा तीन जीरो, ठीक है। अब आ गया सेवन फिफ्टी मल्टीप्लाई थर्टी, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसको, तो यहाँ पे थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू, एक और दो, ये दो जीरो आ जाएंगी। तो इन टाइल्स, इन ब्रिक्स को लगाने का जो कॉस्ट है वो आएगा हमारे पास कितना, twenty two thousand five hundred rupees. Next है इसका क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। तो यहाँ पे हमें एक शेप दी गई है जिसको डिवाइड किया गया है दो rectangle और एक स्क्वायर में। तो यहाँ पे हमको चार पार्ट्स दिए गए हैं जिनको हमें इस फिगर की हेल्प से सॉल्व करना है। तो देखिए इसके ए पार्ट में हमको पूछा गया है कि स्क्वायर ए का जो एरिया है वो कितना होगा। तो स्क्वायर ए की जो यहाँ पे साइड की लेंथ है वो है सिक्स मीटर, तो इसका एरिया निकाल लेंगे क्योंकि स्क्वायर का जो एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है ना वो होता है साइड मल्टीप्लाई साइड। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है साइड ऑफ स्क्वायर ए, यह है सिक्स मीटर, तो एरिया निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, सिक्स मल्टीप्लाई सिक्स, तो थर्टी सिक्स सेंटीमीटर यहाँ पे मीटर है, तो ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो स्क्वायर ए का जो एरिया है वो आएगा थर्टी सिक्स मीटर स्क्वायर। इसके बी पार्ट को देखते हैं, तो देखिए बी पार्ट में क्या बोला गया है, लेंथ फाइंड आउट करनी है हमको rectangle बी की और उसका एरिया। तो मैं राइट कर लेता हूं लेंथ ऑफ rectangle बी, ठीक है। तो rectangle बी की लेंथ कितनी हो जाएगी यहाँ पे देखिए, इसको निकालेंगे हम rectangle सी का यूज करके। तो rectangle जो होता है ना उसकी अपोजिट साइड्स की जो लेंथ है वो होती है इक्वल। अगर देखिए यहाँ पे ये लेंथ ट्वेंटी थ्री है तो ये लेंथ भी कितनी होगी, ट्वेंटी थ्री होगी, क्योंकि ये सी की लेंथ है, ठीक है। अब यहां से और यहां तक ये है टेन और ये पूरा है ट्वेंटी थ्री, तो ये कितना होगा, तो ये होगा ट्वेंटी थ्री में से टेन को माइनस कर देंगे तो टेन आ जाएगा, जिससे कि मेरी जो बी की लेंथ है वो निकल आएगी टेन। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री में से टेन गया तो थर्टीन मीटर। तो यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ ट्वेंटी थ्री माइनस ये वाले टेन, ठीक है। तो ये आ जाएगा कितना, थर्टीन मीटर। अभी यहाँ पे इसकी जो ब्रेथ है उसको राइट कर लेते हैं, तो ब्रेथ कितनी हो जाएगी, ब्रेथ ऑफ rectangle बी, तो ये हो जाएगी यहाँ पे फोर मीटर, इसमें दिया हुआ है फोर मीटर है, तो एरिया निकाल लेते हैं, ठीक है। तो एरिया क्या हो जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो थर्टीन मल्टीप्लाई फोर, ये आ जाएगा फिफ्टी टू मीटर स्क्वायर। अभी देखते हैं इसके सी पार्ट को। तो देखिए सी पार्ट में हमें क्या बोला गया है कि rectangle सी की जो ब्रेथ है वो कितनी होगी और rectangle सी का जो एरिया है वो कितना होगा। तो राइट करते हैं breadth of rectangle C, of rectangle C. तो rectangle सी की ब्रेथ कैसे निकालेंगे, देखिए जब हम इस फिगर को देखते हैं ना यहाँ पे, तो ये टोटल तो है ट्वेंटी वन और इसकी जो हाइट है ये यहाँ पे सिक्स है, मतलब ऐसे निकालते हैं इधर की तरफ, ये देखो सिक्स है, ये सिक्स है तो ये भी सिक्स होगी, और ये फोर है तो ये फोर होगी, ठीक है। तो ये यहाँ से यहाँ तक तो हो गया छः और चार दस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन में से इस छः को निकाल दो और चार को निकाल दो तो ये बच जाएगा। तो राइट करते हैं ट्वेंटी वन, इसमें से छः माइनस करेंगे और चार भी माइनस करेंगे, तो ये आएगा ट्वेंटी वन में से सिक्स गया तो फिफ्टीन, फिफ्टीन में से फोर गया तो इलेवन, तो इलेवन मीटर आ जाएगा, ठीक है भाई। अभी क्या करते हैं, इसकी जो लेंथ है वो राइट करते हैं। तो लेंथ ऑफ rectangle सी, तो rectangle सी की जो लेंथ है वो कितनी आएगी यहाँ पे, आ, ये दी हुई है ट्वेंटी थ्री मीटर, ठीक है ना। तो इसका एरिया निकाल लेते हैं, तो एरिया क्या हो जाएगा इसका, तो लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई इलेवन, तो ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह दूनी बाईस और तीन पच्चीस, तो ये आ जाएगा कितना टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री, ठीक है ना, मीटर स्क्वायर। इसके डी पार्ट में क्या बोला गया है कि इस पूरी जो फिगर है इसका एरिया निकालना है हमें, जो ये भी ये शेप है ना पूरा, तो पूरे का कैसे निकालेंगे, ये निकालेंगे ए का एरिया, बी का एरिया और सी का एरिया। तो लिखते हैं यहाँ पे, सभी को ऐड कर देंगे, area of square ए, ऐसे लिख लेता हूं मैं पहले, स्क्वायर ए प्लस में area of rectangle B plus में area of rectangle सी, ठीक है। तो ए का कितना है भाई यहाँ पे, पहला आया था इसका थर्टी सिक्स, तो मैं राइट करता हूँ थर्टी सिक्स प्लस में बी का कितना ये है फिफ्टी टू एंड प्लस में ये fifty, two hundred fifty three, ठीक है ना, सी का। तो सबको ऐड कर लेते हैं, तीन दो पाँच और छः ग्यारह, ठीक है, फाइव फाइव टेन और थ्री थर्टीन और वन फोर्टीन, टू और one three, three hundred forty one metre square इस शेप का टोटल एरिया आएगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो यहाँ पे हमें चार फिगर्स दी गई हैं जिनका हमको एरिया फाइंड आउट करना है। तो देखिए इसके ए पार्ट में हमको ये फिगर दी गई है, तो इसका एरिया निकालने के लिए हम इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। तो ये है हमारे पास rectangle A, rectangle B and rectangle C. तो इस फिगर का एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इन तीनों rectangle के एरिया को प्लस कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है area of figure it is equal to area of rectangle, यहाँ पे ए एंड प्लस में बी प्लस में सी, ठीक है।
तो area of rectangle ए क्या होगा, ठीक है ना, मतलब यहाँ पे rectangle ए का जो एरिया है वो कितना होगा, तो यह आएगा लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो rectangle ए की जो लेंथ है वो यहाँ पे कितनी है, वो है सेवन मीटर। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ rectangle ए के लिए, तो सेवन मीटर इसकी लेंथ है और ब्रेथ है इसकी सिक्स मीटर, तो मल्टीप्लाई में सिक्स एंड प्लस में यहाँ पे rectangle बी की जो लेंथ है वो कितनी है, वो है सेवन, और इसकी जो ब्रेथ है वो कितनी है, देखिए यहाँ पे दी नहीं गई है ब्रेथ, ये हम निकालेंगे। इसकी टोटल जो लेंथ है यहाँ पे ये कितनी है, सिक्स है, और ये यहाँ से यहाँ तक थ्री है, तो बचा कितना, इसको छः बनाने के लिए इसमें तीन और ऐड कर देंगे, या फिर ऐसा कीजिए सिक्स में से थ्री माइनस कर लीजिए, ये अपना आप थ्री रह जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री मीटर इसकी ब्रेथ, तो मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एंड प्लस में rectangle सी का जो एरिया है वो कैसे आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो लेंथ ये रही इसकी सेवन और ब्रेथ रही कितनी, सिक्स, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, तो सेवन सिक्स जाएगा फोर्टी टू एंड प्लस में सेवन थ्री जाएगा ट्वेंटी वन एंड प्लस में सेवन सिक्स जाएगा फोर्टी टू। इन सबको प्लस करेंगे तो ये हमारे पास आएगा, ऐड करते हैं इनको टू और वन थ्री और टू फाइव, ठीक है, एंड ये यहाँ पे फोर टू सिक्स और फोर टेन, तो one hundred five, uh, metre square, ये इसका एरिया आएगा फर्स्ट फिगर का। अभी यहाँ पे सेकंड फिगर देखते हैं इसकी, तो इसमें हमें ये फिगर दी गई है, तो इसमें तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है इसको, इनके नाम रख लेते हैं यहाँ पे, ये फिगर ए एंड यहाँ पे ये बी एंड यहाँ पे सी, ठीक है ना, पहले पार्ट ए बी सी, ये तीनों ही rectangle हैं। अब यहाँ पे इसका एरिया कैसे निकालेंगे इस फिगर का, इन तीनों rectangle के एरिया को प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले ही राइट किया हुआ है area of figure it is equal to area of rectangle, ठीक है ना, तीनों का ही एरिया निकालेंगे, इसलिए मैंने ब्रैकेट में राइट कर लिया इनको A B and C, A plus में बी प्लस में सी, ठीक है। तो ए का एरिया राइट करते हैं यहाँ पे, कैसे आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। तो जो rectangle ए है उसमें लेंथ कितनी है, उसमें लेंथ है सिक्स, तो राइट करते हैं सिक्स मल्टीप्लाई ब्रेथ कितनी है इसकी, ये है थ्री, ठीक है, तो सिक्स मल्टीप्लाई थ्री ये आ गया यहाँ पे, एंड प्लस में राइट करते हैं area of rectangle बी, तो इसके लिए लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो इसकी लेंथ कितनी, तो देखो इसकी लेंथ कैसे आएगी यहाँ पे, ये आएगी, देखो यहाँ से यहाँ तक तो ये फाइव है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कितना है ये फाइव है, और ये यहाँ से यहाँ तक कितना है थ्री है, ठीक है ना, मतलब जितनी यहाँ पे ये लेंथ है उतनी ही तो ये होगी, तो फाइव एंड प्लस में थ्री ये हो जाएगा एट, तो इसकी लेंथ आएगी एट एंड मल्टीप्लाई ब्रेथ कितनी होगी इसकी, देखो ब्रेथ भी नहीं दी हुई यहाँ पे, तो निकालेंगे इसको, ये टोटल यहाँ से यहाँ तक कितना है ट्वेल्व है, और ये यहाँ से यहाँ तक कितना है सिक्स है, तो इसको टोटल ट्वेल्व करने के लिए कितना और चाहिए, सिक्स चाहिए, या आप ऐसे कर सकते हो ट्वेल्व में से सिक्स माइनस कर दो, ये वाली लेंथ आ जाएगी इसकी, ठीक है ना, तो ये आएगा ट्वेल्व में से सिक्स गया तो सिक्स, ठीक है, सिक्स मीटर, तो मल्टीप्लाई करते हैं सिक्स एंड प्लस में इस सी का एरिया निकालेंगे हम लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से। तो सी में इसकी लेंथ कितनी है, ये है सिक्स, ठीक है, और ब्रेथ कितनी है, ये है थ्री। मल्टीप्लाई कर लेते हैं इन तीनों को, तो ये आ जाएगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन एंड प्लस में ये एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट एंड प्लस में सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ठीक है। तो ऐड करते हैं इसको, तो ये आ जाएगा यहाँ पे एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी यहाँ पे थ्री और फोर सेवन और वन एट, ठीक है, एट्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इस फिगर का एरिया आएगा। इसके पार्ट सी में देखते हैं, देखो तो पार्ट सी में हमको ये फिगर दी गई है यहाँ पे, तो इसको क्या करते हैं ना, हम पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं फाइव पार्ट्स में। तो पहला पार्ट तो ये हो गया इसका, ठीक है, ये पहला पार्ट, इसको मैं मान लेता हूं rectangle ए, ठीक है ना। चलो पहले इसको डिवाइड कर लेते हैं यहाँ पे, तो ये इसका दूसरा पार्ट आ गया, ये इसका तीसरा पार्ट और ये इसका चौथा पार्ट, ठीक है ना, ये वाला, और ये पांचवा रह गया इसका। तो ये सारे rectangle हैं, देखो ये वाला भी rectangle है, ये भी rectangle, ये भी rectangle, ये भी rectangle, और ये एक स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पहला जो rectangle है जिसको मैंने ए माना है यहाँ पे, इसकी लेंथ है कितनी, फाइव और ब्रेथ है वन, तो इसका एरिया कितना आ जाएगा, एरिया आ जाएगा फाइव मल्टीप्लाई वन, तो ये आ जाएगा फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अभी मैं दूसरे rectangle में देखता हूँ, ये है rectangle बी। तो देखिए ये है ना जो यहाँ पे इसकी जो मोटाई है यहाँ पे, ठीक है ना, मतलब इसकी जो ब्रेथ है वो वन है, और यहाँ से भी इसकी जो ये मोटाई है, मतलब ये इसकी जो लेंथ है ये यहाँ से यहाँ से यहाँ तक वन है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक वन दी गई है, ठीक है ना। ये सभी की जो इस तरह से जैसे ये ये इसकी लेंथ वन है, इसकी लेंथ वन है, इसी तरह से यहाँ पे भी वन होगी और यहाँ पे भी वन होगी। तो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ कितनी रहेगी, इसमें से वन माइनस हो जाएगा पाँच में से, तो ये रहेगी फोर सेंटीमीटर, ठीक है ना, यहाँ पे। और इसमें एक कम कर देंगे तो ये रहेगी थ्री सेंटीमीटर, इसमें एक कम कर देंगे थ्री से तो ये रहेगी टू सेंटीमीटर, और ये हमारी वन ही है यहाँ पे नीचे, ठीक है। तो निकालते हैं इसका area rectangle बी का, तो ये आ जाएगा फोर मल्टीप्लाई वन, तो फोर मल्टीप्लाई वन आएगा फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका सी का, ठीक है, ये सी, ये डी और ये यहाँ पे ई, तो सी का एरिया कितना आएगा, थ्री मल्टीप्लाई वन, ठीक है ना, तो थ्री मल्टीप्लाई वन रहेगा थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका कितना रहेगा डी का, यहाँ पे two multiply one, length into breadth, two multiply one कितना आएगा, टू सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके बाद यहाँ पे स्क्वायर ई का निकालते हैं, तो ई की यहाँ पे साइड की लेंथ कितनी है, वन है, तो वन मल्टीप्लाई वन मतलब साइड मल्टीप्लाई साइड, तो ये रहेगा वन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एरिया ऑफ फिगर राइट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो एरिया ऑफ फिगर, तो ये आएगा, सभी को ऐड कर देंगे, area of area of rectangle A B C D and plus में एरिया ऑफ स्क्वायर ई, ठीक है ना, area of square ई। तो सबको ऐड करते हैं यहाँ पे फाइव प्लस में फोर प्लस में थ्री प्लस में टू प्लस में वन, तो आ जाएगा five four nine three twelve two fourteen और वन फिफ्टीन, तो फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आएगा। इसके डी पार्ट में देखते हैं तो यहाँ पे हमको ये फिगर दी गई है, इसका हम एरिया निकालेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगा। यहाँ पे ये पहला पार्ट इसको ले लेते हैं ए, ये दूसरा पार्ट यहाँ पे इसको ले लेते हैं बी, और ये तीसरा पार्ट सी, ठीक है। तो इस फिगर का एरिया निकालने के लिए क्या करें, मैं राइट कर लेता हूँ area of figure, area of figure, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा area of rectangle A B and C, area of rectangle A B and C, सबको प्लस कर लेंगे। तो rectangle ए का एरिया कैसे निकलेगा, तो देखिए ए की जो लेंथ है वो है फोर, तो राइट करेंगे four multiply one and plus में बी का एरिया कैसे निकलेगा, देखिए बी में ना यहाँ पे हमको जो लेंथ है वो तो दी गई है टू, लेकिन ब्रेथ नहीं दी गई, तो ब्रेथ कैसे निकालेंगे इसकी, देखो यहाँ से यहाँ तक ये है वन पॉइंट फाइव, जब ये यहाँ से यहाँ तक वन पॉइंट फाइव है तो इसका मतलब ये भी वन पॉइंट फाइव होना चाहिए, ठीक है। तो वन पॉइंट फाइव ये रहा। अब ये टोटल फोर है, तो इसको टोटल फोर बनाने के लिए कितना चाहिए, तो यहाँ पे one point five plus one point five three आ गया, तो इसको फोर बनाने के लिए चाहिए हमको वन, ठीक है। या फिर ऐसे कह सकते हैं कि फोर में से इन दोनों को माइनस कर दो तो वन सेंटीमीटर रहेगा, तो ये आ जाएगा two multiply one and plus में rectangle सी का जो एरिया है वो कैसा आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो लेंथ है इसकी फोर और ब्रेथ है इसकी वन, ठीक है ना, क्योंकि इसकी यहाँ पे फोर है तो इसकी भी फोर रहेगी और ये ब्रेथ यहाँ पे दी ही हुई है, तो फोर मल्टीप्लाई वन, तो ये आएगा यहाँ पे फोर प्लस में टू प्लस में फोर, तो चार चार आठ और दो दस सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे हमें शेडेड पोर्शन का एरिया फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये आउटर rectangle है इसके एरिया में से इनर rectangle के एरिया को माइनस कर देंगे, तो हमारा जो शेडेड पोर्शन का एरिया है वो निकल आएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ आउटर rectangle, ठीक है, आउटर rectangle. तो आउटर rectangle की जो यहाँ पे लेंथ है वो कितनी है, तो लेंथ देखिए यहाँ पे ये है ten centimetre, ten centimetre and breadth कितनी है यहाँ पे, ये है एट सेंटीमीटर। तो इसका जो एरिया है वो कितना आ जाएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से आ जाएगा, तो लेंथ टेन और ब्रेथ है एट, तो ये आ जाएगा एट्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी क्या करते हैं यहाँ पे इसको निकालते हैं इनर rectangle को, ठीक है ना। तो इनर rectangle को लेते हैं, तो यहाँ पे इसकी जो लेंथ है वो कितनी हो जाएगी, इनर rectangle की जो लेंथ है वो हो जाएगी देखिए कितनी, आउटर की कितनी थी टेन, तो इसमें से तो जब मैं इसकी लेंथ को देखूंगा यहाँ पे तो देखिए इधर से 0.5 कम हो गया और इधर से 0.5 कम हो गया, तो टोटल कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो 0.5 माइनस 0.5, तो ये हो जाएगा 9 सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसकी ब्रेथ क्या हो जाएगी, देखिए ब्रेथ में भी हम इसी तरह से करेंगे, ये बाहर वाली 8 है तो इसमें से इधर से 0.5 कम हो जाएगा, इधर से 0.5 कम, ठीक है। तो ये कितनी बचेगी, तो 8 में से 1 माइनस कर देंगे टोटल, तो 0.5, तो ये आ जाएगा 7 सेंटीमीटर। तो एरिया कितना आएगा इसका, एरिया आएगा लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो 9 मल्टीप्लाई 7, तो ये आ जाएगा 63 सेंटीमीटर स्क्वायर। राइट करते हैं area of shaded portion, area of shaded portion, ठीक है। तो ये कैसे आएगा, ये आएगा आउटर rectangle के एरिया में से इनर rectangle के एरिया को माइनस करेंगे, तो आउटर rectangle का कितना था 80 और इनर का 63, तो ये आ जाएगा 17 सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 22। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक rectangle का एरिया है 108 सेंटीमीटर स्क्वायर, अगर इसकी लेंथ है 12 सेंटीमीटर, तो हमको यहाँ पे रेशो फाइंड आउट करना है ब्रेथ और लेंथ का। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ area of rectangle, ये है 108 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसकी जो लेंथ है वो यहाँ पे दी गई है 12 सेंटीमीटर। तो इसकी ब्रेथ निकालेंगे, क्योंकि हमको क्या निकालना है यहाँ पे, ब्रेथ और लेंथ का रेशो निकालना है, तो इसलिए मैं यहाँ पे ब्रेथ निकाल लूंगा। तो ब्रेथ ऑफ rectangle ये कैसे आएगी, ये आएगा एरिया को डिवाइड कर देंगे हम किससे, इसकी गिवन साइड से, और जो है यहाँ पे 12, तो 108 को डिवाइड कर देंगे 12 से, तो ये आ जाएगा 9, ठीक है। तो इस rectangle की जो ब्रेथ है वो आ जाएगी 9 सेंटीमीटर। हमको निकालना क्या है, ये निकालना है हमको ब्रेथ और लेंथ का रेशो। तो ब्रेथ रेशो लेंथ मैं राइट कर देता हूँ यहाँ पे, ये आ जाएगा ब्रेथ कितना 9, रेशो लेंथ है यहाँ पे 12, तो कट कर लेंगे 3 3 जा 9 एंड ये 3 4 जा 12, तो ब्रेथ और लेंथ का जो रेशो है वो आएगा 3 रेशो 4। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 23। तो यहाँ पे हमें एक स्क्वायर पार्क की जो साइड है वो दी गई है 120 मीटर, इसके अंदर एक स्विमिंग पूल है जिसकी यहाँ पे डायमेंशन है 25 मीटर बाई 20 मीटर। तो यहाँ पे जो बाकी है ना वो पिकनिक ग्राउंड है, ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, ये पिकनिक ग्राउंड है यहाँ पे, ठीक है। तो हमको क्या करना है यहाँ पे, इस पिकनिक ग्राउंड का जो एरिया है वो फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये स्क्वायर पार्क है इसके एरिया में से पूल का एरिया माइनस कर देंगे, तो पिकनिक ग्राउंड का जो एरिया है वो बच जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसकी डायमेंशन स्क्वायर पार्क की। तो इसकी जो साइड है यहाँ पे वो कितनी है, 120 मीटर है। तो इसका एरिया कैसे निकालेंगे, इसका एरिया निकालेंगे साइड मल्टीप्लाई बाई साइड। तो साइड इसकी 120 है तो मल्टीप्लाई कर देंगे 120 से।
तो इसका जो मल्टीप्लाई है वो कितना आएगा, ट्वेल्व ट्वेल्व जा होता है वन हंड्रेड फोर्टी फोर, और इसमें दो जीरो है पीछे, ठीक है ना, तो एक और एक दो, टू जीरो, ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर। अभी स्विमिंग पूल को लेते हैं, तो स्विमिंग पूल की जो यहाँ पे लेंथ है, स्विमिंग पूल क्या है, एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में है, ठीक है, तो इसकी जो लेंथ है वो है ट्वेंटी फाइव मीटर और इसकी ब्रेथ है ट्वेंटी मीटर। तो एरिया निकाल लेते हैं इसका, तो एरिया कैसा आएगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से आएगा, तो लेंथ है इसकी ट्वेंटी फाइव और ब्रेथ है ट्वेंटी, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे इनको तो ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड मीटर स्क्वायर। अभी मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ area of picnic ground, area of picnic ground, ठीक है। तो ये कैसे निकालेंगे हम, इस स्क्वायर पार्क के एरिया में से इसको माइनस कर दें तो ये आ जाएगा फोर्टीन फोर डबल जीरो, इसमें से फाइव हंड्रेड माइनस कर दो तो ये आ जाएगा zero zero nine three and one. तो ये आ जाएगा हमारे पास पिकनिक का, पिकनिक ग्राउंड का area thirteen thousand nine hundred metre square. Next है इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे हमें स्क्वायर ए का एरिया दिया गया है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर और स्क्वायर बी का perimeter दिया गया है ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो हमको यहाँ पे स्क्वायर सी का perimeter और एरिया दोनों फाइंड आउट करने हैं। तो देखिए perimeter और एरिया निकालने के लिए ना हमको किसी भी स्क्वायर का उसकी साइड पता होनी चाहिए, लेकिन स्क्वायर सी का हमको यहाँ पे साइड का नहीं पता कि कितनी है। तो स्क्वायर सी की जो साइड है वो किस तरह से आ सकती है कि अगर किसी तरह से हमको स्क्वायर ए की साइड और स्क्वायर बी इसकी साइड मिल जाए तो इन दोनों को ऐड करके इस स्क्वायर सी की जो साइड है वो आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे स्क्वायर ए का एरिया दिया गया है और स्क्वायर बी का perimeter दिया गया है, तो उनकी हेल्प से हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी साइड निकालेंगे, ठीक है ना, स्क्वायर ए की भी और स्क्वायर बी की भी। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसका एरिया, ये दिया गया है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इधर से इसकी साइड निकल आएगी, तो साइड कैसे निकालेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ एरिया, तो ये है ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव किस नंबर का स्क्वायर होता है, ये होता है फाइव का, तो ये आ जाएगा फाइव सेंटीमीटर। तो स्क्वायर ए की जो साइड है ये आ चुकी है हमारे पास फाइव सेंटीमीटर। स्क्वायर बी का जो perimeter है यहाँ पे वो है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो इसकी यहाँ पे साइड निकाल लेते हैं। तो देखिए जब स्क्वायर का perimeter दिया गया हो और साइड निकालनी हो तो क्या करते हैं, उसको फोर से डिवाइड कर देते हैं, तो राइट कर देंगे ट्वेल्व अपॉन के फोर, तो कट जाएगा फोर थ्री से ट्वेल्व, तो ये आएगा थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या करना है हमको, स्क्वायर सी का perimeter एरिया दोनों निकालना है। तो स्क्वायर सी की जो साइड है वो कितनी आ जाएगी, देखो स्क्वायर ए की साइड आ गई यहाँ पे पांच सेंटीमीटर और बी की आ गई तीन सेंटीमीटर, तो स्क्वायर सी की जो साइड है वो कितनी आ गई यहाँ पे फाइव प्लस में थ्री, ये आ गई एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो अभी इसका perimeter निकाल लेते हैं। तो perimeter कैसा आएगा, फोर मल्टीप्लाई साइड, जो कि है मेरे पास एट सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा थर्टी टू सेंटीमीटर। एरिया और निकाल लेते हैं इसका, तो एरिया कैसे आएगा, साइड मल्टीप्लाई साइड से आएगा, तो साइड है इसकी एट, तो एट मल्टीप्लाई एट ये आ जाएगा सिक्सटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर।